चिकन तंदूरी के बहुत ही टेस्टी क्रेप्स बनाते हैं। ये chicken crepes को आप स्टोर भी करके रख सकते हैं महीने भर के लिए। रेसिपी बनाने के लिए पहले चिकन को हमें मैरिनेट करना है। तो एक पाव चिकन है, इसके मैंने काफ़ी छोटे छोटे से पीसेस कर लिए हैं। इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डाल लेते हैं आधा चम्मच, कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे एक चम्मच, भुना कुटा हुआ ज़ीरा है आधा चम्मच, काली मिर्चों का पाउडर है आधा चम्मच, गरम मसाले का पाउडर बहुत थोड़ा सा डाल लेते हैं एक चौथाई चम्मच, गाढ़ा दही डाल लेंगे एक बड़ा चम्मच, आधे नींबू का रस इसमें निचोड़ लेते हैं। नमक चिकन के हिसाब का ऐड कर लेते हैं और सारी चीज़ों को हमें अब मिक्स कर लेना है। चिकन को मैरिनेट करने के लिए रख देते हैं आधे घंटे के लिए, तब तक हम बना लेते हैं क्रेप्स। तो क्रेप्स बनाने के लिए ग्राइंडिंग जार में डालेंगे दो कप भरकर मैदा और इसमें डालना है हमें दो अंडे। एक कप डाल लेंगे दूध और एक कप डाल लेते हैं पानी। आप चाहें तो दूध की जगह पर पानी भी ऐड कर सकते हैं। आधा चम्मच है नमक और आधा चम्मच डालेंगे चीनी। दो बड़े चम्मच भरकर डाल लेना है गाढ़ा दही। दही की वजह से क्रेप्स बहुत ही नर्म मुलायम बनकर रेडी होंगे। अब ये मिक्सचर को ग्राइंडर में घुमा लेते हैं करीब दो से तीन मिनट के लिए। सारी चीज़ें अच्छी तरह से मिक्स हो जाए, इसके बाद हम ये मिक्सचर को निकाल लेते हैं एक बोल में। मिक्सचर निकालने के बाद हमें इसमें दो बड़े चम्मच तेल ऐड कर लेना है। तेल की जगह पर आप चाहें तो मेल्ट किया हुआ घी या फिर बटर भी ऐड कर सकते हैं। एक बार फिर से इसे मिक्स कर लेते हैं। क्रेप्स के लिए मिक्सचर बनकर रेडी हो गया है। करीब आधा cup mixture non stick pan पर डाल लेंगे। इसे अच्छी तरह से सारी जगह फैला लेंगे। क्रेप्स में हमने तेल डाला हुआ है, इसलिए हम पैन पर तेल बिल्कुल भी नहीं डालेंगे। क्रेप्स इसी तरह से बहुत ही अच्छी तरह से बनकर रेडी हो जाएंगे। अब मीडियम टू लो फ्लेम पर ये क्रेप्स को हम पका लेते हैं। दो मिनट के अंदर ही ये क्रेप्स साइड्स छोड़ने लगेंगे पैन के। इस टाइम पर हम स्पैचुला की मदद से इसे पलट लेंगे। दूसरी तरफ से इसे करीब आधे से एक मिनट के लिए पकाना है और ये हमारा एक क्रेप बनकर रेडी हो गया है। इस तरह से हम सारे क्रेप्स रेडी कर लेते हैं। अब चिकन को पकाने के लिए दो बड़े चम्मच तेल पैन में ले लेंगे। इसमें डाल देंगे मैरिनेट किया हुआ चिकन। चिकन को अच्छी तरह से हाई फ्लेम पर पहले तेल में मिक्स कर लेते हैं। चिकन को अब ढककर बिना पानी ऐड किए हम पकाएंगे एकदम लो फ्लेम पर 10 मिनट के लिए। छोटे-छोटे पीसेस हैं चिकन के, बहुत ही जल्दी पककर सॉफ्ट हो जाएंगे। ढक्कन हटाने के बाद अगर आपको लगे कि थोड़ा सा पानी रह गया है चिकन में तो आप हाई फ्लेम करके इसे सुखा सकते हैं। आधा कप इसमें बारीक चॉप की हुई प्याज डालना है। आधा ही कप डाल लेते हैं बारीक चॉप की हुई शिमला मिर्च। आधा चम्मच डालते हैं हरी मिर्चों का पेस्ट, या मिर्चों को आप बारीक चॉप करके डाल सकते हैं। आधा चम्मच डालेंगे काली मिर्चों का पाउडर। सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं मीडियम फ्लेम पर। थोड़े से बारीक चॉप किए हुए धनिया के पत्ते भी डाल लेंगे। सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है मीडियम फ्लेम पर। फ्लेम को अब बंद कर देते हैं।
अब ये चिकन को अच्छा सा तंदूरी फ्लेवर देने के लिए हम इसमें कोयले का धुआं दे देंगे। तो जलता हुआ कोयला रख कर थोड़ा सा तेल डाल लेते हैं, ढक देंगे इसे और ढक कर हमें इसे छोड़ देना है करीब 10 मिनट के लिए। ढक्कन हटाने के बाद इस मिक्सचर को एक प्लेट में निकाल लेंगे। ठंडा हो जाइए, इसके बाद हम इसमें दो चीज़ क्यूब ग्रेट करके डाल देते हैं। चीज़ को अब चिकन के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। Chicken crepes के लिए ये फिलिंग बनकर रेडी हो गई है। Chicken crepes बनाने के लिए एक गाढ़ा सा मैदे का मिक्सचर बनाकर रेडी करते हैं। अब एक क्रेप चॉपिंग बोर्ड पर बिछा लेते हैं। बीच में हम फिलिंग डाल लेंगे एक बड़ा चम्मच। बहुत ज़्यादा फिलिंग नहीं डालेंगे वरना क्रेप्स फट जाएंगे। इस तरह से क्रेप को एक तरफ से फोल्ड कर लेंगे और इस पर मैदे का मिक्सचर लगा लेते हैं। दूसरी वाली साइड इस पर रख देंगे। अब दोनों तरफ हम मैदे का मिक्सचर लगा लेते हैं ब्रश से। आप चाहें तो इसे उंगली की मदद से भी लगा सकते हैं। दोनों खुली हुई साइड्स अब फोल्ड करके चिपका लेते हैं। इन क्रेप्स को हमने अच्छी तरह से सील कर लिया है। ये सारे चिकन तंदूरी क्रेप्स अब फ्राई करने के लिए रेडी हो गए हैं। इस टाइम पर अगर आप चाहें तो ये क्रेप्स को महीने भर के लिए फ्रीज़र में स्टोर करके रख सकते हैं। तो Chicken Crepes को फ्राई करने के लिए बस थोड़ा सा तेल हम पैन पर डालेंगे। क्रेप्स को यहाँ पर रख देते हैं। मीडियम फ्लेम पर एक तरफ गोल्डन कलर आने तक क्रेप्स को हमें पकाना है। फिर हम पलट कर इसे दूसरी तरफ से भी गोल्डन कलर आने तक पका लेते हैं। दोनों तरफ से अच्छा सा गोल्डन कलर आ जाए, इसके बाद हम ये क्रेप्स को निकाल लेते हैं सर्व करने के लिए। ये चटपटे मज़ेदार तंदूरी क्रेप्स को आप अपने मन चाहे सॉस या डिप के साथ सर्व कर लीजिए।